अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपके हैदर अली शाह, देख रहे हैं Haider's Divine Goat। तो दोस्तों एक स्टोरी मैंने आप लोगों को शेयर करनी है जो कि हर janwar पालने वाले को आनी चाहिए समझ और सुननी चाहिए उसको, कि जो शख्स janwar पालता है जिसको थोड़ी सी भी नॉलेज है ना, एक रत्ती भर की नॉलेज है, उसके लिए ये बहुत अच्छा पैगाम है और जानवरों की हेल्प होगी इससे बहुत ज़्यादा, आपके भी और दूसरों के भी। ये मेरे उस्ताद की स्टोरी है जो मुझे उन्होंने बताई, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूँ ताकि कभी भी आप लोगों के साथ ऐसा हो, जब मैं बताऊँगा तो आप लोगों को फील होगा कि हाँ यार ये सही बोल रहा है, हमारे साथ भी ऐसा फील हो चुका है हमें कि ऐसा होता है अक्सर। जैसे कि हमारे उस्ताद जो है, मेरे जो उस्ताद हैं आरिफ नाना, उनका नाम है मोहम्मद आरिफ, उनको नाना ऐसे ही कहते हैं, निक नेम है उनका। तो उनकी शॉप है, शॉप के बाहर वो बताते हैं कि मैं एक भेड़ा पालता था। अच्छा, भेड़ों में इसी बहाने मैं आपको बताता चलूँ, भेड़ों में अक्सर जब भेड़ा खरीदने जाएँ तो मेरे उस्ताद बोलते हैं हमेशा उसके जिस्म में ना यूँ करके अपने दोनों उंगलियाँ पूरी डाल के ना खाल को बाकायदा घिस के देखा करो, पूरी खाल अंदर से पूरी है, कोई गिठान तो नहीं है, कोई गांठ तो नहीं बनी हुई उसकी, कोई ज़ख्म तो नहीं है। क्योंकि अक्सर जब भेड़ा लेने जाते हैं हम तो उसके बाल पूरे होते हैं, बल्कि दो दो तीन तीन इंच के बाल होते हैं, जिसकी वजह से उसकी स्किन आप नहीं देख देख पाते और बहुत सारे नए जो बायर्स होते हैं वो ले आते हैं। तो भेड़े में एक बीमारी होती है दोस्तों, उसको कहते हैं ज़ख्म होता है, नासूर की तरह होता है वो। और वो कैसा होता है, जैसे मेरे उस्ताद ने बताया, वो क्या करते थे कि उनका भेड़ा बन नहीं रहा था। अब उनको समझ नहीं आ रहा कि यार मैं इसको हर चीज़ दूध पी रहा है, खा पी अच्छा रहा है, लेकिन बन क्यों नहीं रहा। फिर उसके उन्होंने बाल उतरवाए तो देखा उनके ना एक ज़ख्म था उसके जिस्म पर। अब उसकी treatment शुरू हुई, डॉक्टर्स को भी दिखाया, एंटीबायोटिक्स भी लगवाई और उसको देसी इलाज से भी उन्होंने बाकायदा उस ज़ख्म को बिल्कुल सही कर लिया। लेकिन जब वो ज़ख्म सही हो गया, उसके बाद जब उस दुम्बे के बाल आए दो महीने बाद, तो क्या हुआ कि वो जब उन्होंने फिर से उतरवाए ना वो बाल दो तीन महीने छः महीने बाद, तो वो देखा तो वो ज़ख्म और थोड़ा बड़ा हो गया। अब उन्होंने देखा कि यार ये क्या चक्कर है, जब ये ज़ख्म भर चुका था बिल्कुल, इस जगह स्किन आ चुकी थी, तो ये भर क्यों रहा है, फिर से क्यों बन रहा है ये ज़ख्म। तो दोस्तों ऐसे ज़ख्म को नासूर कहा जाता है, जो कि ख़त्म नहीं होता, बार बार डेवलप हो रहा है बॉडी में। तो अब क्या करें उस्ताद, क्या करें, जैसे ही वो ज़ख्म को फिर ठीक करें जिस तरह से कर सकते थे वो। अब ये प्रोसेस चला दो से तीन बार। जब ये बाल उतरवाएं तो थोड़ा सा जो मेरे उस्ताद बता रहे हैं कि दो इंच तीन इंच जो है वो ज़ख्म लंबा होता है शायद भेड़ का। अब कजला था सरगोधा का, अब टेंशन में भी कि यार जानवर को तकलीफ़ में है, जानवर क्या करें। तो एक दिन बता रहे हैं दुकान में बैठा हूँ तो एक अंकल आए, तो थोड़े से एज थे, बता रहे हैं दाढ़ी थी लंबी, वो आए, उन्होंने बोला बेटा ये भेड़ा आपका है? उन्होंने बोला हाँ मेरा है। तो उन्होंने बोला कि इसको कोई तकलीफ़ है? उन्होंने बोला नहीं। उस्ताद ने बोला नहीं कोई तकलीफ़ नहीं है, खैरियत। उस्ताद ने बोला होगा कोई ऐसी आगे पीछे से घूमता फिरते आ गए होंगे पूछने, जैसे बहुत सारे शौकीन जानवर देख के रुक जाते हैं, बात करने लगते हैं। तो उस्ताद ने बोला नहीं यार ऐसा तो कोई बात नहीं है, इसको कोई बीमारी नहीं है। उन्होंने बोला नहीं इसको कोई तकलीफ़ है बेटा। अब उस्ताद ने बोला कि उस्ताद के दिमाग में आ गई कि यार ये वही ज़ख़म की बात तो नहीं कर रहे। तो इन्होंने बताया कि वो ज़ख़म है, उस्ताद ने बताया ऐसे ऐसे इसको एक ज़ख़म है, वो सही नहीं होता, जब भी होता है तीन चार छः महीने में, फिर दो तीन महीने में फिर वापस हो जाता है, फिर तंग आ गया उससे, सही नहीं हो पा रहा ये ज़ख़म। अब उन्होंने क्या करा, अच्छा उस्ताद अपने उस्ताद से भी राय ले चुके थे इस बात में, सब कुछ हो चुका था।
लेकिन वो ज़ख्म संभल नहीं पा रहा था। मतलब वो समझ जाता था, बिल्कुल क्लियर हो जाता था। अब बंदे को लगे अब नहीं होगा, वो फिर हो जाता था उसी जगह पे। तो उस शख्स ने एक चार इंजेक्शन लिख के दिए, इंशाल्लाह मैं आपको ज़रूर बताऊंगा वो इंजेक्शन के नाम भी और हर चीज़। वो चार इंजेक्शन लिखने के लिख के दिए और उन्होंने कहा कि ये इंजेक्शन डेंसो हॉल से मिलेंगे, जो कराची में एक मार्केट है और कहीं से ही नहीं मिलेंगे। चार इंजेक्शन थे, पच्चीस रुपये का इंजेक्शन था जो मेरे उस्ताद ने बताया, आज से तकरीबन दस बारह साल पुरानी बात है, इस वक्त शायद सौ रुपये का होगा। उन्होंने वो इंजेक्शन लेने पर लड़के को भेजा डेंसो हॉल, क्योंकि यहाँ पे कहीं मिले नहीं, वो जहाँ पे एरिया में ढूंढा उन्होंने। डेंसो हॉल से इंजेक्शन आया, उन्होंने अंकल ने कहा था बेटा हर छः घंटे बाद लगना है, भले रात में जागना पड़े जैसा भी हो, हर छः छः घंटे के फ़र्क से आपने इंजेक्शन लगा देना है और अल्लाह के नाम लेके छोड़ देना है, बिल्कुल सही हो जाएगा ये। उस्ताद बताते हैं कि मैंने वो इंजेक्शन लगाए छः छः घंटे के गैप से, और उनके अपने लफ्ज़ हैं कि उसके बाद से उस भेड़ को वो ज़ख़म जो था वो नहीं हुआ। अच्छा, मैंने उनसे नाम भी पूछा और उन्होंने मुझे अभी नाम नहीं बताया, और उन्होंने बोला बेटा मैं ज़रूर नाम बताऊंगा तुम्हें जब तुम वीडियो बनाओगे इसकी, या कोई ऐसा बीमारी आई उसके वक्त मैं तुम्हें नाम बताऊंगा उस इंजेक्शन का, कि ताकि तुम लगा के दिखाओ वो लोगों को कि कभी ऐसा बीमारी अगर आए तो उसका कैसे इलाज करना है। और वो लिख के भी रखा हुआ उन्होंने, मैं इंशाल्लाह उनसे जल्दी पता करवा लूँगा, जब वो ये वीडियो देखेंगे उसके बाद ज़रूर दे देंगे। तो उसके बाद ये वक्त दो महीने बाद वो अंकल उनके पास दो तीन महीने बाद वापस आए। अब कहानी का मेन पॉइंट है कि मेन पॉइंट है क्या कहानी का। अब जब वो अंकल वापस आए तो उन्होंने बोला बेटा भेड़ कैसा है अब? उस्ताद ने बोला बेहतरीन है, अब तो कोई ज़रूर मसला ही नहीं है, बिल्कुल ओके हो गया, बड़ी मेहरबानी, आप तो गायब हो गए, मैंने सोचा भी था आप कहाँ हैं। उस्ताद बोल रहे हैं उस ज़माने में मोबाइल वगैरह भी कम होते थे लोगों के पास। उस्ताद ने पूछा कि आपको पता क्या चला इसकी बीमारी का, क्योंकि वो नज़र तो आती नहीं थी, बाहर आए थे ऊपर। तो उन्होंने बोला बेटा हमारे वालिद साहब ने बताया हमें कि हमारे वालिद साहब भी शौकीन हैं, जो अंकल आए थे उनके वालिद उतारे हैं, वो दादा से मतलब परदादा नस्ल चलती हुई आ रही थी पूरी। उन्होंने बताया जब कहीं से गुजर होना और कोई janwar आपको टिकटिकी मान के देखना शुरू कर दे और आपको थोड़ी बहुत भी नॉलेज हो janwar की, तो उसके पास रुक जाए, उसके मालिक से पूछ लें कि इसको कोई बीमारी तो नहीं है, और अगर आपको उसका इलाज आता हो तो कम से कम उसका इलाज करवा दें। वो janwar आपको देखता ही इस वजह से, अल्लाह ताला उसकी नज़रें आप पे टिकाता ही इस वजह से है कि आपके वसीले से अल्लाह ताला उसको बीमारी सही करवा दे, जैसे कि उस भेड़ की हुई। यकीन करें मैंने जब ये बात सुनी, स्टोरी सुनी, मेरे रोंगटे खड़े हुए, क्योंकि कितनी दफ़ा ऐसा होता था जब janwar पालने वालों की, जो janwar पालते हैं, जैसे हम हैं यहाँ पे शौकीन हैं, हम लोग जब भी कहीं से गुजरते हैं तो हम जानवर को देखते हुए गुजरते हैं, और कितने janwar ऐसे होते हैं जो हमें टिकटिकी बांध के देख रहे होते हैं और हम देखते हुए गुजर जाते हैं उनको, हम जैसे हम भी जानवर की तरफ देख रहे होते हैं वो भी हमारी तरफ देख रहा होता है, लेकिन हम सीधा देखते हुए निकल जाते हैं, हम फील नहीं करते जानवर को कि यार ये क्या इसके दिमाग में चल रहा है। हो सकता है वो बीमार हो सकता है वो कुछ कहना चाह रहा हूँ, उसके मालिक से बात करें। जैसे आपको भी नॉलेज आ गई है मेरी वीडियोस देख देख के, आप मुझसे ज़्यादा भी उस्ताद अच्छे हैं मेरी वीडियो देखते हैं जो मेरे चैनल पे हैं, मैं भी सीख रहा हूँ, आपका तालिब इल्म हूँ, मुझे भी थोड़ी बहुत नॉलेज है जानवरों के बारे में, बकरों के बारे में। अब मैंने सोच लिया कि जब भी कोई janwar इस तरह से मैं गुजर रहा हूँ, कोई janwar मुझे देखेगा और तो मैंने रुक के, अगर मुझे लगता है कि इसको फील होता है कि उसको कोई बीमारी है, तो मैं रुक के उसके मालिक से पूछना ज़रूरी है कि इसको बीमारी है, अगर है तो मैं इसका इलाज बताता हूँ, अगर मुझे पता है तो, नहीं पता तो आप बोलें किसी डॉक्टर को दिखाओ, कोई ना कोई बीमारी है, कोई ना कोई परेशानी इस जानवर को है जिसकी वजह से ये।
मुझे रोज़ देखता है। दोस्तों, इससे एक सबक मिलता है कि उस जानवर की अल्लाह ने किस तरह मदद की, उस भेड़ की, कि एक चलते हुए रोड पे उसने एक अंकल ने उसको रोज़ देखते हैं, बाइक पे जाते हुए रोज़ देखते हैं। एक दिन उनकी हिम्मत हो गई या क्या हुआ, उनके दिमाग में आई, दिल में आया कि उन्होंने आके उस्ताद से पूछा, उस्ताद ने बताया और वो इलाज उसका हो गया जानवर का। उसके बाद वो फिट रहा जानवर, बाकायदा कुर्बानी हुई उसकी और बेहतरीन बना वो जानवर उसके बाद। मतलब उससे पहले वो बनता ही नहीं था कभी, जितनी भी मेहनत कर लो, दो दो किलो दूध पीता था एक एक दिन में, लेकिन उस पर रिजल्ट नहीं आता था। तो ये मेरे सारे उस्ताद की स्टोरी है, उस्ताद ने मुझे बताई, मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूं। बहुत अच्छी बात लगी मुझे ये कि आइंदा कभी भी आप किसी का जानवर देखें, अगर आपको लगता हो कि आप उसकी मदद कर सकते हैं तो ज़रूर उसके मालिक के पास जाएँ, उसकी मदद करें। वीडियो अच्छी लगी अपने दूसरे साथ शेयर करिएगा, लाइक किएगा, सब्सक्राइब किएगा मेरे चैनल को। फिर मिलता हूँ इंशाअल्लाह किसी अच्छी वीडियो में। मैं हूँ आपके हैदर अली शाह, आप देख रहे हैं haider's divine goat। अल्लाह हाफिज़।